Hello friends, education and learning point में आपका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं बता दूं कि ये DELHI UNIVERSITY का ऑफिशियल वेबसाइट है और इन्होंने एक जो है नोटिफिकेशन अपडेट किया है। तो मैं बता दूं कि उस नोटिफिकेशन में ये है कि इन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट को रिक्वायर्ड किया है जो आपको रजिस्ट्रेशन से पहले वो डॉक्यूमेंट्स जो इन्होंने नोटिफिकेशन में मेंशन किया है वो आपके पास होना अति आवश्यक है। इसके बाद आपको जो है रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो होगी पूरी होगी। आपके पास अगर कुछ डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आपको कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए देख लेते हैं ये डॉक्यूमेंट्स की इनके लिस्ट में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरत है रजिस्ट्रेशन से पहले। और फ्रेंड्स, इसके बावजूद आपको कोई अगर डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को इस तरह की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको टाइम टू टाइम ऐसा अपडेट मिलता रहे। आपको इनसे रिलेटेड सारे लिंक इसके इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से भी इसे विजिट कर सकते हैं। तो आइए पहले हम इनके जो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है वो देख लेते हैं। आपको जैसे आप DU का ऑफिशियल वेबसाइट खोलिएगा, यहाँ पे एडमिशन 2019 लिखा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करिएगा आपको ऐसा एक पेज खुलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि admission 2019-2020 registration for admission in UG, UG यानी under graduate, PG, post graduate, MPhil, PhD starting soon. तो ये इस जून के फर्स्ट वीक में जो होगा इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। वैसे इस रजिस्ट्रेशन से पहले आपको डॉक्यूमेंट्स जो चाहिए, इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है documents required for uploading at the time of registration. तो रजिस्ट्रेशन के समय आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए अपलोडिंग करने के लिए। पहला आपको जो है photograph of all the documents listed below, तो आपके सारे फोटोग्राफ जो डॉक्यूमेंट्स वाले हैं वो होना चाहिए जो मेंशन किया गया नीचे में है। और फोटोकॉपी इस डॉक्यूमेंट जो है आपको सारा फोटोकॉपी जो होगा, जिस डॉक्यूमेंट की फोटो कॉपी होगी आपको सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, यानी आपको साइन या रिटर्न में ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए। तो आपको सारा डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करना है सेल्फ अटेस्टेड, याद रखिएगा, आप इस चीज़ को भूलिएगा मत। रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन से पहले ये आपको याद रखना है। इसके बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स है, आज आठ नौ लिस्ट है डॉक्यूमेंट की जो आपको अपलोडिंग करते वक्त, रजिस्ट्रेशन के वक्त आपको अपलोडिंग के लिए ये डॉक्यूमेंट्स ज़रूरत है। तो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट देख लेते हैं। पहला आपको आपके पास फोटोग्राफ होना चाहिए, यानी फोटो होनी चाहिए पासपोर्ट साइज का, रंगीन।
जेपीजी फॉर्मेट में, और इसकी साइज होनी चाहिए पचास से दस से पचास के बी के बीच में। दूसरा, आपके पास स्कैन सिग्नेचर होना चाहिए, मतलब स्कैन किया हुआ सिग्नेचर, तो जाहिर सी बात है सिग्नेचर को आपको स्कैन ही करना है। और इसके बाद आपको जो ये फॉर्मेट होगा जेपीजी फॉर्मेट में होगा और ये 10 से 50 के बी के बीच में इसका साइज होना चाहिए। इसके बाद आपको सेल्फ अटेस्टेड क्लास 10 का सर्टिफिकेट मार्कशीट कॉन्टेक्ट, जिसमें आपको डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, ये दोनों आपके पास में से कोई होना चाहिए। आ, इसका जो साइज़ है वो 100 से 500 के बी के बीच में होना चाहिए, ये भी जेपीजी फॉर्मेट में ही होना चाहिए, लेकिन ये सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, आपको उस पर साइन किया हुआ होना चाहिए। इसके बाद सेल्फ अटेस्टेड क्लास 12 का मार्कशीट, और इसके बाद इसकी जो साइज होगी 100 से 500 के बी के बीच में जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। इसके बाद अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उसकी रिजर्वेशन के लिए आपको S C, S T, P W D, C W, K M का सर्टिफिकेट होना चाहिए और इसमें जो है इसका भी साइज जो है वो 100 से 500 के बी के बीच में होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में। और इसके बाद जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लोग हैं इनके लिए जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो 31 मार्च इसमें इंडिकेट करके बताया गया है। याद रखिएगा आपको जो ये ओबीसी जो सर्टिफिकेट है वो इशू कब होना चाहिए, 31 मार्च से आपको जो है इसका इकतीस मार्च के बाद का जो इशू का जो डेट है ये होना चाहिए, यानी कि 31 मार्च से पहले का जो ओबीसी सर्टिफिकेट है वो वैलिड नहीं है। 31 मार्च के बाद आफ्टर 31 मार्च के बाद का जो ओबीसी सर्टिफिकेट है ये आपको रखना है स्कैन कॉपी में और सेल्फ अटेस्टेड इसका भी चाहिए, ठीक है। और इसके बाद में आप देख सकते हैं जो ई डब्ल्यू एस है यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन सर्टिफिकेट, अगर जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन से जो बिलोंग करते हैं इनके लिए भी जो सर्टिफिकेट का इशू डेट है वो भी आफ्टर 31 मार्च यानी 31 मार्च के बाद का होना चाहिए। और इसके बाद ये भी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और 100 से 500 के बी के बीच में। इसके बाद self attested copy of sports, अगर आप स्पोर्ट्स या ई सी ए सर्टिफिकेट मतलब ई सी ए कैटेगरी में है तो इसके लिए भी अगर आपको सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट जो है स्कैन में जेपीजी फॉर्मेट में करना है और 100 से 500 के बीच के बीच में करना है। तो आप अगर स्पोर्ट्स कोटा से बिलोंग करते हैं या ई सी डब्ल्यू से, ई सी ए, सॉरी, ई सी ए से बिलोंग करते हैं तो इसका भी आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप इसको भी अपलोड कर सकते हैं। तो इसमें जो मेंशन है ओबीसी का और ईडब्ल्यूएस का, इसका जो सर्टिफिकेट का इशू डेट है वो 31 मार्च के बाद का होना चाहिए, ये मेंशन किया हुआ है। तो आपके पास ये सर्टिफिकेट होना चाहिए, तब आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं।
इसके बाद कुछ चीज़ें हैं जो आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए। जो ये इनकी कुछ नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया हुआ है। तो जैसे ही यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रेंड कि जो रजिस्ट्रेशन है बहुत जल्द शुरू किया जाएगा। मैं जैसे ही रजिस्ट्रेशन का पोर्टल लॉन्च होता है तो मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से इसका जो है नोटिफाई कर दूंगा, नोटिफिकेशन आपको दे दूंगा। तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि, और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको मेरा कोई भी वीडियो जब अपलोड करूं तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। और इसके बावजूद आपको कोई मन में आपके अगर आपके डाउट होते हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं न्यू अपडेट के साथ।